चलिए शुरू करते हैं आपका बायोलॉजी का प्रैक्टिस सेट वन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और वीवीआई क्वेश्चन, टोटल 50 क्वेश्चन और आ गया है लगातार चलने वाला प्रैक्टिस सेट, जो कि मैंने हिस्ट्री पॉलिटिकल का प्रैक्टिस सेट करवा चुका हूं। अब शुरू करने जा रहे हैं बायोलॉजी का। इसी तरह जो भी टॉपिक वन लाइनर खत्म होगा उसका प्रैक्टिस सेट निश्चित होगा, तो जाके ज़रूर डिस्क्रिप्शन में जाइए और चेक करके देख लीजिए, नहीं तो मेरा प्लेलिस्ट में जाइए और पूरा प्रैक्टिस सेट हिस्ट्री का दे दीजिए और किसका पॉलिटिकल का प्रैक्टिस सेट दे दीजिए। तो आज चलते हैं बायोलॉजी का प्रैक्टिस सेट वन बायोलॉजी का। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि वेरी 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 रोग जो है किस विटामिन की कमी से होता है। तो वेरी वेरी जैसे ही रोग की बात होगी तो हम बहुत अच्छे से विटामिन का वीडियो मैंने पढ़ाया, नहीं पढ़े तो पढ़ लीजिए। तो याद रखेंगे विटामिन बी वन से होता है, ऑप्शन नंबर जो है बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो वेरी वेरी रोग जो है किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन बी वन की कमी से। चलिए इसका रासायनिक नाम बताइए, नहीं तो आगे आप चलिए वेट कीजिए, क्योंकि सिर्फ mock test है, इसमें नो डिटेल, ओनली आंसर और क्वेश्चन की बात होगी। दूसरा प्रश्न, स्टार्च से क्या संबंधित है? स्टार्च से क्या संबंधित है बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर टू ग्लूकोज। स्टार्च से जो संबंधित है वो है ग्लूकोज, जो ऑप्शन नंबर ए लगाए होंगे। चलिएगा तीसरा प्रश्न, अस्कार्बिक, अस्कार्बिक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? को याद करते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर ए जो लगाइएगा वो सही लगाइएगा। तो चलिए fourth question number, pepsin. Pepsin होता है बहुत ही जिस जो है प्रैक्टिस सेट है, अभी बाद में हार्ड होने वाला है तो तैयार रहें। पेप्सिन जो होता है क्या होता है? तो pepsin option number B enzyme होता है, जो बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। बताइएगा पांचवा प्रश्न, वह कौन सा तत्व है जो दंत जो है इनेमल को कठोर बनाता है? जो दंत मतलब दांत को, इनेमल को कठोर बनाता है, बता सकते हैं? तो हम बताएंगे इसमें पांचवा प्रश्न का आंसर का जवाब जैसे ही आएगा हम बोलेंगे फ्लोरीन। फ्लोरीन कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी। तो जो बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। तो इनेमल की म-, कठोरता की बात करेगा तो हम फ्लोरीन का बात करेंगे और कुछ का बात नहीं करेंगे। चलिएगा option number six, option number six को ध्यान रखिएगा, जनन क्षमता में कमी होती है। तो जनन क्षमता में जैसे ही कमी होगी तो इस ऑप्शन के हिसाब से जहां विटामिन ई लगेगा वहां टिक लगा के आ जाएगा। क्या मैंने सही बोला? एकदम सही बोला, आप भी सही लगा लीजिए। विटामिन ई की कमी से होता है जन, जनन क्षमता की कमी। अब सातवां प्रश्न है विटामिन की खोज। जैसे ही विटामिन की खोज की बात करेंगे तो हम बताते हैं कि मैंने पढ़ाया था पंख, पंख, अब पंख का नाम पूरा है फंक, याद रखिएगा। तो ये जो सी फंक है यही आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपको सातवां प्रश्न का दिखा होगा, वही सही आंसर है। ठीक है, कहीं कहीं पंख दे देता है इसलिए मैंने वो नाम बता दिया, पंख या फंक देगा तो आप टिक लगा दीजिएगा विटामिन की खोजकर्ता का।
आठवां प्रश्न, कौन सा कार्बोहाइड्रेट मोनोसैकेराइड है? बताइएगा, मोनोसैकेराइड है। कौन सा कार्बोहाइड्रेट जो है बताइएगा मोनोसैकेराइड है। तो इस ऑप्शन के हिसाब से आठवां प्रश्न का जो आंसर देंगे ऑप्शन नंबर कौन, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, जो ऑप्शन नंबर बी देंगे वही सही देंगे। तो ग्लूकोज एवं फ्रक्ट, जो है फ्रक्टोज बोलते हैं, सॉरी फ्रक्टोज बोलते हैं, वो जो जहां रहेगा किस ऑप्शन में, बी ऑप्शन में, तो बी ऑप्शन सही होगा क्योंकि कार्बोहाइड्रेट मोनोसैकेराइड है। चलिए ये तो क्लियर। नौवां प्रश्न की बात करते हैं। नौवां प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सा डाइसैकेराइड है? तो देखिए डाइसैकेराइड बताइए, तो जैसे ही डाइसैकेराइड की बात करेंगे तो नौवां प्रश्न का जो मल्टोज लगा देंगे वो सही लगा देंगे, तो ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। तो इस चीज में ध्यान रखिएगा, मोनोसैकेराइड जैसे ही आएगा, कार्बोहाइड्रेट का मोनोसैकेराइड आएगा तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज लगा दीजिएगा, और जैसे ही डाइसैकेराइड आ जाएगा तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, मल्टोज लगा दीजिएगा, तो भूलिएगा मत। चलिए दसवां प्रश्न, टेन क्वेश्चन नंबर देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा दूध प्रोटीन है? कौन सा दूध प्रोटीन है बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में करिएगा। तो दसवां क्वेश्चन का आप देख रहे हैं, दसवां जो क्वेश्चन है उसे बताइए क्या होगा, दूध प्रोटीन है, कौन है दूध प्रोटीन बता सकते हैं। तो टेन क्वेश्चन नंबर का ऑप्शन नंबर सी कैशीन, क्या है कैशीन, तो दूध प्रोटीन है कैशीन। चलेंगे आगे, ग्यारहवां प्रश्न की बात करें, किस विटामिन को हार्मोन भी कहते हैं? तो हार्मोन कहा जाता है कौन से विटामिन को बता सकते हैं। तो ग्यारहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, विटामिन डी। विटामिन डी को हार्मोन भी कहते हैं, ये लिख के ले लीजिए। बारहवां प्रश्न, बारहवां प्रश्न है रेनिन का स्रवण जो है करने वाला अंग है, तो रेनिन का स्रवण करने वाला अंग कौन सा है बताएं। तो बारहवां प्रश्न का जो आंसर देंगे ऑप्शन नंबर बी आमाशय, उसी को कहते हैं। तो रेनिन का स्रवण करने वाला जो अंग है वो है आमाशय, ठीक है। आमाशय किसको बोलते हैं बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तेरहवां प्रश्न, डार्विन का सिद्धांत था, तो डार्विन का जो सिद्धांत है बहुत ही यूनिक और बहुत ही जबरदस्त था। तो डार्विन का जो सिद्धांत है जो कि मैं पढ़ा चुका हूं वो है प्राकृतिक चयनवाद। तो प्राकृतिक चयनवाद जो है इन्हीं का डार्विन का सिद्धांत बोला जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर जो है बी है, जो कि प्राकृतिक से संबंधित बात करते हैं। फोर्टीन प्रश्न की बात करते हैं तो वन पारिस्थितिक तंत्र में हरे पौधे होते हैं, तो वन पारिस्थितिक तंत्र में हरे पौधे होते हैं, तो जो हरे पौधे होते हैं वो है ऑप्शन नंबर ए मूल उत्पादक होता है। क्या होता है? मूल उत्पादक होता है। तो वन पारिस्थितिक तंत्र में हरे पौधे जो होते हैं वो मूल उत्पादक होते हैं। पंद्रहवां प्रश्न की बात करें तो जीवों जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन कहलाता है, तो क्या कहलाएगा बता सकते हैं? तो हम बताएंगे पंद्रहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी इकोलॉजी, क्योंकि वातावरण की बात करता है, जीवों की बात करता है, तो जीव और वातावरण के पारस्परिक संबंध को इकोलॉजी कहते हैं।
ठीक है, इकोलॉजी इकोतंत्र, जिसमें इकोलॉजी लगाना है ये जरूर ध्यान रखिएगा, जिसे पारितंत्र बोलते हैं। देखिए उत्परिवर्तनवाद प्रस्तुत किया, तो देखिए उत्परिवर्तनवाद की बात करते हैं, कौन प्रस्तुत किया था, कौन थे वो व्यक्ति का नाम बताएं। तो याद रखिए डी व्रीज का नाम आता है, किनका आता है? डी व्रीज। डार्विन का कौन था? प्राकृतिकवाद से संबंधित थे, आप जान गए थे। चलिएगा सत्रहवां प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ध्यान से देंगे, टोटल 50 क्वेश्चन है, बायोलॉजी का प्रैक्टिस सेट 1 चल रहा है, मैं बार बार बोल रहा हूं, और कंटिन्यू जब तक प्रैक्टिस सेट बायोलॉजी नहीं खत्म हो जाता आपका प्रैक्टिस सेट दूसरा अभी कोई नहीं आएगा। बस आप सपोर्ट और सब्सक्राइब कीजिए तो जल्द से जल्द हम खत्म कर देंगे। तो पेलियंटोलॉजी जो है अध्ययन है, तो पेलियंटोलॉजी का अध्ययन का मतलब होता है सत्रहवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो देंगे ऑप्शन नंबर डी वो देंगे, याद रखिएगा जीवाश्मों, जीवाश्मों से संबंधित होता है, याद रखिएगा। तो पेली पेलियंटोलॉजी का मतलब होता है, इससे हम जो अध्ययन करते हैं वो जीवाश्मों का अध्ययन करते हैं, जो कि सत्रहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी होगा। चलेंगे अठारहवां प्रश्न की बात करते हैं। तो डायनासोर, डायनासोरो लिखा हुआ है, डायनासोर याद रखिएगा, का सुनहरा काल किस महाकल्प को कहते हैं, मतलब किस काल को कहते हैं? डायनासोर का जो सुनहरा काल था वो किस काल को कहते हैं या उस काल को क्या कहते हैं, यही तो पूछ रहा है। तो बताएंगे अठारहवां प्रश्न का जवाब है ऑप्शन नंबर डी मिसो, मिसोजोवायक काल कहा जाता है। तो मिसोजोवायक काल कहा जाता है, ज्वायक काल कहते हैं, याद रखिएगा। मिशो अलग कर दीजिए, ज्वायक अलग कर दीजिए और काल अलग कर दीजिए। काल मतलब टाइम, अवधि। उन्नीसवां प्रश्न है, उन्नीसवां प्रश्न है कि जीवन की उत्पत्ति किस महाकल्प में हुई। तो जैसे ही जीवन की उत्पत्ति की बात हुई, हमारे जीवन की बात किया जाए तो उसकी उत्पत्ति का जो है समय बताइए, उसे क्या कहेंगे, उसे कौन से मतलब समय में बताएंगे जो जीवन की उत्पत्ति की बात करता है। जैसे कि डायनासोर की हम क्या बताएं, मिसोजोइक काल बोलते हैं। तो आप बताइए, जो कि ये तो ऑप्शन कट गया ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि मिसोजोइक मतलब डायनासोर से है। लेकिन जीवन की उत्पत्ति का बताइए क्या होगा, तो वो होगा option number A pre Cambrian. Pre Cambrian, बाहरी आवाजों को थोड़ा इग्नोर करेंगे, ठीक है। तो प्री कैम्ब्रियन याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि हमारे जीवन की उत्पत्ति से संबंधित है। हो गया। बीसवां प्रश्न है, बीसवां प्रश्न क्या बोलता है कि निम्नलिखित में से कौन आधुनिक मानव का सबसे निकट संबंधी है। तो निम्नलिखित में से कौन बताएंगे आधुनिक मानव का सबसे निकटतम जो है संबंधित है। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं उसके बारे में, जो कि आप भी जानते हैं, option number B gorilla. Gorilla को आप देखिए तो समझ में आएगा कि हमारे ही प्रजाति है, ये भी ध्यान रखेंगे। तो चलिए, आधुनिक मानव का सबसे निकटतम संबंधी हमारा गोरिल्ला है।
ये भी याद रख लीजिएगा। 21 क्वेश्चन नंबर, हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होगी बता सकते हैं तो बताइए। तो 21 का आंसर का जवाब देंगे तो दीजिए। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, वो होगा सी, जिसे बोलते हैं एफी प्लस होता है। तो एफी का पूरा नाम आप बताएं, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में वेट करेंगे। 22 क्वेश्चन नंबर को ध्यान से देखेंगे। एबी रुधिर वर्ग के व्यक्ति का रुधिर दिया जा सकता है। देखिए एबी जो होता है सर्वग्राही होता है, तो सभी से ले सकता है, दे नहीं सकता। सिर्फ देगा भी तो एबी को ही देगा और किसी को नहीं देगा, याद रखिए। तेईसवां प्रश्न, निम्नलिखित के लिंग सहलगन रोग है। तो लिंग जो है सहलगन रोग है, तो बताइए किससे संबंधित है? निम्नलिखित में लिंग जो है सहलगन रोग है। तेईसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर सी, ये वर्णधता से संबंधित होता है, तो ये ही से संबंधित होता है। चलेंगे आगे। 24 क्वेश्चन नंबर है कि विलियम हार्वे किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध हैं? तो विलियम हार्वे जो हैं किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध हैं? तो विलियम हार्वे जैसे ही बात करेंगे तो हम बता देंगे 24 का ऑप्शन नंबर सी, रक्त परिसंरचना से है। तो विलियम हार्वे किसकी खोज के लिए प्रसिद्ध हैं? तो रक्त परिसंरचना से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर जो सी लगाएंगे 24 का वो सही लगाएंगे। अब चलते हैं 25 क्वेश्चन नंबर। 25 क्वेश्चन नंबर है कि कौन सा अंग जो है रोगाणुओं का विनाश जो है करता है तथा एबी का पुलिस रक्षक कहलाता है, बताइएगा। पुलिस रक्षक कहलाता है और अंग रोगाणुओं का विनाश करता है, बताइएगा। 25 का आंसर का जवाब देंगे। 25 का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए, क्या है? टॉन्सिल। क्या है? टॉन्सिल। तो टॉन्सिल होता है, याद रखिएगा, पुलिस रक्षक कहलाता है टॉन्सिल। चलेंगे, देखिए 26 का क्वेश्चन नंबर है कि मनुष्य में मादा अस्पष्ट, मनुष्य में मादा अस्पष्ट युग, युगम नज, युगम, युगम नज बोला जाता है, का संगठन जो है होता है, तो कैसे होता है बताएंगे। 26 का आंसर का जवाब देंगे तो हम जानते हैं 22 प्लस एक्स होता है, ठीक है, 22 प्लस एक्स होता है। जैसे मनुष्य में मादा की बात करेगा, स्पष्ट युगम नज जो होता है का जो है संगठन होता है, तो वो 22 प्लस एक्स होगा तभी हो। आ जाइए, छब्बीसवां प्रश्न हो चुके हैं, अब चलते हैं 27 प्रश्न। एक मिनट, 25 का मैं देख लूँ, हाँ ठीक है, टॉन्सिल है 27, हमें लगा थोड़ा सा कन्फ्यूजन लगा मैं, लेकिन चलिए क्लियर है, ठीक है। आगे चलेंगे 27 क्वेश्चन। 27 क्वेश्चन है, पिता ए रुधिर वर्ग और माता बी वर्ग की हो तो इनकी संतानों में कौन सा रुधिर वर्ग संभव है? मान लीजिए पिता ए है, माता बी है, ठीक है, ए और बी का ब्लड का बात कर रहा है, ए, ए ब्लड ग्रुप का पिता है और बी ब्लड ग्रुप का माता है। अब बताइए संतान जो है किस वर्ग का आएगा, कौन से ब्लड ग्रुप का आएगा, बता सकते हैं? तो हम सिंपल जवाब देंगे 27 का ऑप्शन नंबर डी, ए, ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, ए बी, ये चारों हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, समझ गए? इनमें से कुछ भी हो सकता है, ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, ए बी भी हो सकते हैं ब्लड ग्रुप के, ठीक है। चलिए ये अब जान गए, ऑप्शन नंबर डी लगा दिए। अब चलिए ट्वेंटी, ट्वेंटी एट क्वेश्चन, सर्व जो है सर्वत्रिक रुधिर दाता ग्रुप है, तो सर्वत्रिक रुधिर दाता की बात हो रहा है, दाता रक्त ग्रुप कौन है, दान देने वाली बात कर रहा है, तो वही तो है दान देने वाला, ग्राही है सिर्फ ए बी, ग्रहण कर सकता है, लेकिन देने का काम किसका है, ओ का। 29 क्वेश्चन नंबर है कि आर एच कारक के खोज करता है, तो आर ए आर एच होता है, आर एच के याद रखिएगा, खोजकर्ता कौन है बता सकते हैं, खोजे कौन थे यही पूछ रहा है। 29 का आंसर का जवाब जो ऑप्शन नंबर डी देंगे, लैंडर स्टीनर एवं बीनर ने। कौन? लैंडर स्टीनर एवं बीनर ने किए। देखिए तीसवां प्रश्न, थोड़ी बाहरी आवाज को इग्नोर करेंगे, ठीक है। तीसवां प्रश्न है कि जो सूत्री विभाजन जो होते हैं, सूत्री बोला जाता है, विभाजन के बीच किस अवस्था में जो है गुणसूत्र मतलब क्रोमोसोम विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं, बताइएगा। इस ऑप्शन के हिसाब से क्या होगा, तीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर डी होगा, विपरीत ध्रुव की ओर कार्य करेगा तो क्या होगा, कौन सी अवस्था में, तो एनाफेज होगा। तो सूत्री विभाजन के बीच जो है किस अवस्था में, तो एनाफेज अवस्था में गुणसूत्र जो है क्रोमोसोम जो है विपरीत ध्रुवीय की ओर गति करता है। देखिए इकतीसवां प्रश्न है कि वृद्धि वलय जो है किसकी क्रिया है, क्रिया से है, क्रिया से बनते हैं, तो वृद्धि वलय जो है किसकी क्रिया से बनते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए कैम्बियम से। तो कैम्बियम से, कैम्बियम जो है एक प्रकार का ऊतक होता है जो कि पौधों से संबंधित होता है, समझ गए, जो कि पौधों की वृद्धि के बात करता है। चलिए और ज़्यादा जानकारी ऑनलाइन देख लीजिएगा। देखिए अनिषेक फल जिसे हम बोलते हैं पार्थेनोकार्पी, क्या बोलते हैं, पार्थेनिकार्पी फ्रूट, वह है जिसमें होता क्या है बता सकते हैं, बिना परांगण और बिना निषेचन के फल लगते हैं, उसी को बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये जो सी लगाइएगा 32 का वो सही लगाइएगा। चलिएगा तैंतीसवां प्रश्न है, परांगण कण क्या है बता सकते हैं। तो परांगण कण जो होते हैं वो होते हैं नर युगम, युगम कोदविद, कोदविद बोलते हैं, जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं मेल जैगोट, मेल जैगोट बोला जाता है इसी को। तो ऑप्शन नंबर ए जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे।
चौंतीसवां प्रश्न है, आवृतबीजी पादपों में भ्रूणकोश प्रायः होता है, तो किसमें होता है? त्रिगुणित में होता है, ठीक है, option number C. Thirty five question number है कि बीज किससे बनता है, तो बीज जब भी बनेगा तो हम अच्छे से बता देंगे कि बीजांड से बनेगा। किससे बनेगा? बीजांड से। चलिए थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर, एक ही पादप में, पादप मतलब पौधा, में एक पुष्प के परांगन, पराग कणों की बात करता है, परांगन वही होता है पराग कणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाना जो है कहलाता क्या है, बताइएगा। ठीक है, मतलब एक पादप से, मतलब एक पादप के पुष्प से जो है परांगणों का दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर जाना कहलाएगा क्या, यही पूछ रहा है आपसे। तो थर्टी सिक्स का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर सी, गीटोनोगमी। क्या बोलते हैं? गीटोनोगमी। ठीक है, आराम से मैं पढ़ रहा हूं, आप स्पीड करके देख सकते हैं। कौन सा फल जो है नट है, तो कौन सा इसमें जो है नट है बताइएगा, बता सकते हैं? तो हम बताएंगे थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर डी, काजू जो है आपका नट में आता है, तो फल नट है। आगे सवाल है, जैसे ऐसे तो मूंगफली भी आता है, लेकिन हमें काजू को ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नट में आता है। नारियल के खाने योग्य भाग होते हैं, तो नारियल का कौन सा भाग हम खाते हैं, यही सवाल आपसे पूछ रहा है ना। तो थर्टी अगर एट का आंसर का जवाब आपसे पूछ रहा है तो हम बता देंगे ऑप्शन नंबर ए, भ्रूण कोश ही तो खाते हैं, अंदर वाला भाग ही खाते हैं, तो भ्रूण कोश ही तो खाते हैं, ऊपर वाला कैसे खाएगा, दांत टूट जाएगा। एक सच्चा फल होता है, तो एक सच्चा जो फल होता है वो क्या होंगे, इस ऑप्शन के हिसाब से होंगे ऑप्शन नंबर सी, निषेचित एवं विकसित अंडाशय होता है एक सच्चा फल। तो निषेचित तो होगा ही, और विकसित अंडाशय भी होगा, सच्चा फल इसी को कहते हैं। थर्टी नाइन का आंसर हो गया आपका सी। अब चलिए थोड़ा एकदम जूम कर दिए, चलिए अब बताइए चालीसवां प्रश्न। चालीसवां प्रश्न है कि कटहल जो है, कटहल में माशल खाने योग्य भाग है। तो माशल जो होते हैं, मतलब कहने, कहने का मतलब है कि कटहल का कौन सा भाग हमको खाने योग्य होता है, उसे क्या कहेंगे, यह पूछ रहा आपसे। चालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर सी, सहपत्र और परि परिदल पुंज खाएंगे। तो क्या खाएंगे? परिदल पुंज खाएंगे और सहपत्र भी खाएंगे। तो कटहल का आप जानते हैं, ऊपर वाला छिल दीजिए और खाइए फिर, तो आपका जो है सहपत्र हुआ कि नहीं, और परिदल पुंज जो कि उसके गुद्दा को कहिए। आगे चलेंगे फोर्टी वन, अधिकांश जो है, थोड़ा सा जूम कर देते हैं ना, 41 क्वेश्चन है कि अधिकांश जो है पादप वायरस में जेनेटिक पदार्थ हैं, तो जेनेटिक पदार्थ कौन से हैं पादप में? अधिकांश पादप मतलब पौधे में वायरस में जेनेटिक पदार्थ हैं, तो किसमें है, कौन सा होता है इसमें बताइएगा। तो हम बताएंगे इसमें 41 का आंसर का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर बी आरएनए। क्या होता है? आरएनए होता है, ये आप जान गए। अब देखिए इसी में आपसे ये भी पूछ रहा है कि जंतु वायरस में अनुवांशिक पदार्थ जो है अधिकांशतः होता है, पादप में आरएनए पढ़ लिए तो जंतु में बताइए क्या होगा, तो जंतु में भी डीएनए होता है, बस जंतु में डीएनए और पादप में आरएनए, बस ऐसे ही याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे 43 क्वेश्चन नंबर, 43 क्वेश्चन नंबर, प्रतिजैविक औषधि अधिकतर किस में मिलती है? तो हम बहुत अच्छे से बता देंगे जीवाणु बैक्टीरिया में मिलती है। देखिएगा 44 क्वेश्चन नंबर है कि वायरस की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? तो वायरस की जैसी ही खोज की बात होगा तो इसमें देखिए इंग्लिश नाम दे दिया है, हिंदी नाम क्या होता है? तो हिंदी भी वही नाम होगा जो इंग्लिश नाम होगा। तो डी यहाँ पे लिखिएगा डी, डी मतलब दिमित्री, डी मतलब होता है दिमित्री, ठीक है। दिमित्री याद रखिएगा इवनोवक्सी, क्या नाम है? इवनोवक्सी, ठीक है, इवनोवक्सी बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये है ऑप्शन नंबर याद रखिएगा सी, जो कि वायरस की खोज करते हैं। आप चलिए जीवाणु की खोज की बात करते हैं, तो जीवाणु की खोज की बात करते हैं पैंतालीसवां क्वेश्चन, तो इनका जो है ऑप्शन नंबर ए एंटी वॉन बोलते हैं इसे, एंटी वॉन ऐसे ए भी बोला जाता है, एंटी वॉन। और क्या है? ल्यू वॉन हुक नाम है, क्या नाम है? हुक जी नाम है। तो ल्यूवन हुक जीवाणु का, और दिमित्री जो है क्या है? दिमित्री इवानोवस्की जो है आपका वायरस का। प्रोटीन की इकाई या यूनिट है क्या बताइएगा, प्रोटीन का यूनिट इकाई बताइएगा, तो option number C amino acid है, ये जान गए। आपसे पूछेगा 47 क्वेश्चन नंबर, कोश में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है, तो कोश में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान है, 47 का आंसर का जवाब देंगे तो ऑप्शन नंबर सी राइबोसोम होते हैं, आप जान गए। किस ताप पर एंजाइम अधिक सक्रिय होता है, तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर बी 40 डिग्री सेल्सियस पे। किस पे? 40 डिग्री सेल्सियस पे, ये हो गया। 49 क्वेश्चन नंबर बताइए, 49 नंबर जो है 49 में शरीर में अधिकतम ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है, तो हम बहुत अच्छे से बताएंगे कि ऊर्जा की बात करेगा तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर डी वसा। अगर यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट होता तो कार्बोहाइड्रेटिक लगाते, दोनों होगा, ठीक है। 50 क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों में रिकेट्स, रिकेट्स मतलब विटामिन डी की कमी से, ये तो आप जान गए। रिकेट्स और ऑस्टियोमेलेसिया, ऑस्टियोमेलेशिया और रिकेट्स रोग जो है किसकी कमी से होता है, तो option number D vitamin D के कारण से। तो रिकेट्स मतलब सूखे रोग से संबंधित होते हैं, याद रखिएगा। तो ये हो गया ऑप्शन नंबर डी पचासवां प्रश्न का आंसर यही होगा, और ये आपके क्वेश्चन है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।